Namaskar dosto, स्वागत है आपका Ayurvedic Jankari में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों आयुर्वेदिक दवाई drakshasava के बारे में। ये आपको डाबर, पतंजलि और baidyanath जैसी ब्रांडेड कंपनी का मिल जाता है और साथ में कई प्रकार के ब्रांडेड नेम से देखने को मिल जाते हैं। ये एक आयुर्वेदिक टॉनिक होती है दोस्तों, जिसके कई प्रकार के बेनिफिट्स होते हैं, स्किन रोग के रिलेटिव, हार्ट रोग के रिलेटिव्स और बॉडी के और भी कई प्रकार के बेनिफिट्स ये देती है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो इस प्रकार के drakshasava के बारे में तो लगभग इनमें जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो सेम ही होते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कोई अलग होगा, एक दो इंग्रेडिएंट ऊपर नीचे होंगे। तो पूरी जानकारी वीडियो में इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों हम इस चैनल पर आयुर्वेदिक दवाइयों से पूरे रिलेटिव आपको जानकारी अच्छे से देते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जानते हैं drakshasava के बारे में। Drakshasava दोस्तों एक आयुर्वेदिक दवाई है जिसको अंगूर से बनाया जाता है, ग्रेप से बनाया जाता है और भी इसमें कई प्रकार के इंग्रेडिएंट्स होते हैं जैसे कि अश्वगंधा, जायफल, लौंग, काली मिर्च, पिपली और चव्य और कबाब चीनी जैसे इसमें इंग्रेडिएंट्स देखने को मिलते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। जैसे अश्वगंधा के बारे में तो आप जानते ही होंगे, स्वास्थ्यवर्धक होता है, हेल्थ वर्धक होता है। जायफल, लौंग जैसे पेट वगैरह की डाइजेशन को भी इम्प्रूवमेंट देने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं और काली मिर्च वगैरह gas वगैरह के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। ये एक आयुर्वेदिक दवाइयाँ होती है दोस्तों, एक नहीं इनके कई प्रकार के बेनिफिट्स होते हैं। अगर आप इसको नॉर्मल तरीके के टॉनिक के रूप में भी लेंगे तब भी आपके शरीर को ये फ़ायदा ही देती है, वो भी बिना किसी नुकसान के। जानते हैं इनके बेनिफिट्स के बारे में। तो सबसे पहले जो बेनिफिट्स आता है वो डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है, यानी अगर आपको पाइल्स की प्रॉब्लम है, फेस्टुला है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, अपच है, लीवर इन्फेक्शन है, भूख नहीं लगती है, कमजोरी महसूस आ रही है, पेट फूलता रहता है, gas बनती है पेट में, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, तो भी drakshasava syrup का यूज़ आप करवा सकते हैं। डाइजेशन में जो भी प्रॉब्लम आती है सब कुछ इसके रिलेटिव होते हैं, यानी पेट से रिलेटिव जो भी प्रॉब्लम होती है वो सब कुछ ये कवर करने में मदद करता है। दूसरा जो मेन इंपॉर्टेंट वर्क है वो हार्ट डिजीज़ के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। हार्ट के लिए मेनली ये टॉनिक के रूप में काम करता है, जैसे कि हार्ट अटैक को रोकने में मदद करता है, आपका बीपी प्रेशर को भी कंट्रोल करता है, ब्लड प्रेशर वगैरह को कंट्रोल रखता है, हाई ग्रेड नहीं होने देता, लो नहीं होने देता, मेंटेन करके रखता है। स्ट्रोक की बीमारी हो जाती है या फिर ब्लड प्रेशर वगैरह जो हाई रहते हैं जिनके, उनको भी कंट्रोल करने में मदद करता है और ब्लड जो होता है हमारे हार्ट तक अच्छे से पहुंचाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक की कंडीशन जो होती है बहुत कम होने लग जाती है। तीसरा जो आता है वो एक ब्लड प्यूरिफायर है दोस्तों, यानी अगर आपकी बॉडी में इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, एक्ने है, एलर्जी हो जाती है, कई दवाइयाँ खाने के बाद वो ठीक नहीं हो रही है, तो भी इसका यूज़ आप ले सकते हैं। स्किन के इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होता है drakshasava. नेक्स्ट जो इसका बेनिफिट्स आता है वो है ब्लड को क्लॉट करता है, यानी ब्लड को जमाने का भी काम करता है। जैसे कि कई लोगों को प्रॉब्लम रहती है, जैसे कि कहीं कहीं कट लग जाते हैं तो बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाता है, जिनकी वजह से उनको anemia जैसी प्रॉब्लम हो जाती है और उनके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। अगर ब्लड लॉस ज़्यादा हो जाता है तो हेमरेज वगैरह होने की भी ज़्यादा दिक्कत होनी स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसे में ये अगर उनको चल रही है तो ये ब्लड को क्लॉट कर देता है, रोकने में मदद करता है। जैसे कि किसी फीमेल्स को पीरियड्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा पीरियड्स होते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग करती है, तो भी इसका यूज़ आप कर सकते हैं। drakshasava का बहुत अच्छा बेनिफिट्स आपको मिलेगा इसका। नेक्स्ट जो आता है वो होता है मानसिक रोग में भी ये काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होता है। जैसे कि कोई लोग तनाव में रहते हैं, एनजाइटी की प्रॉब्लम है, चिंता होता है, अवसाद होता है, भूख नहीं लगती है, कमजोरी रहती है, सोचते रहते हैं, जिनका माइंड बहुत ज़्यादा डाइवर्ट रहता है, तो भी drakshasava का यूज़ आप ले सकते हैं। और भी कई प्रकार के बेनिफिट्स है, जैसे कि भूख नहीं लगती है, कमजोरी है शरीर में, anemia की प्रॉब्लम को दूर करता है आपके, और भूख को बढ़ाने में भी मदद करता है, और बॉडी से जो टॉक्सिक वगैरह रहते हैं उसको भी निकालने में मदद करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया है, ब्लड प्योरीफायर भी है और बॉडी को ये क्लीन करने में मदद करता है। तो आपको अच्छा लगे आप वो परचेज़ कर सकते हैं। इनके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स इनके कुछ नहीं होते हैं, आयुर्वेदिक दवाई है, अरिष्ट होते हैं, आयुर्वेदिक तरीके से बनाए जाते हैं, बिना नुकसान के ही आपको ये फ़ायदा करते हैं। उपयोग करने का तरीका क्या होता है दोस्तों, छः साल के बच्चों को एक एक चम्मच सुबह शाम दिया जाता है गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के बाद। बारह साल के बच्चों को दो दो चम्मच सुबह शाम खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ, और जो अठारह से एबव है उनको ढाई से तीन चम्मच दिया जाता है, यानी पंद्रह से बीस एम एल तक भी इसका यूज़ आप कर सकते हैं दिन में दो बार खाना खाने के बाद। लगभग अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो तीन से चार महीने तक कंटिन्यू यूज़ करना चाहिए। जैसे कॉन्स्टिपेशन जैसे प्रॉब्लम है तो आप उसको लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, मान लीजिए आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, तो उसके साथ साथ आपको और भी जो प्रॉब्लम्स होंगे वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो ये था कुछ दोस्तों drakshasava के बारे में पूरी जानकारी। अगर कुछ मिस हो गया वीडियो में, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। पर्सनल क्वेश्चन करने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हुए नई वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.